सर, जब घर में रहना भी मुश्किल हो और बाहर भी कोई ठिकाना ना हो तो क्या करें, कहाँ जाएँ? ऐसा लगता है जैसे ज़िंदगी अटक सी गई है। और जब घर में होते हैं तो जो पेरेंट्स होते हैं, अगर उनसे कोई गलती हो जाती है तो वो अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करते, लेकिन अगर हमसे कोई गलती हो जाती है तो हमारे पीछे पड़ जाते हैं। क्या करें ताकि इस मुसीबत से निकला जा सके? सबसे पहले जवाब तो ये है कि जो लोग गलतियाँ करते हैं, और आम तौर पे कोई भी अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, क्योंकि उसका अहम ईगो आड़े आ जाती है। उसको ऐसे लगता है कि अगर मैंने अपनी गलती एक्सेप्ट कर ली तो मैं तो हार गया ना, मैं तो छोटा हो गया, और ये व्यक्ति अब इसको मौका मिल गया, अब ये मेरे को सुनाया करेगा कि तुम भी गलतियाँ करते हो, तो फिर मैं अकड़ कैसे सकूँगा। और ये अकड़ना तो बहुत ज़रूरी है, बिना अकड़ के ज़िंदगी में क्या स्वाद और क्या मज़ा। एक बात मैं बिल्कुल स्पष्ट तौर पर बताना चाहता हूँ कि अगर आप दुनिया के किसी भी देश में चले जाएं और वहाँ पे जब लोगों से बात करेंगे तो सिर्फ भाषा का ही अंतर आपको मिलेगा, बाकी सोच सबकी ही घटिया मिलेगी आपको, ज़्यादातर लोगों की। सिर्फ उन्हीं लोगों की सोच आपको अच्छी मिलेगी जिन्होंने ज़िंदगी में अपने आप को समझा है और अपने ऊपर काम किया है और जिन्होंने अपने आप को इम्प्रूव किया है। सिर्फ वही लोग आपके साथ समझदारी से बात करेंगे, नहीं तो 98% या यूँ कह लो कि मोर देन 90% लोग तो आपको पागल ही मिलेंगे। या तो वो पागलपन के शिकार हैं, या उनको पता है और पता होने के बावजूद भी वो वैसी पागलपन वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं, या वो ना समझ है। लेकिन 90% लोग किसी न किसी तरीके से कोई इमोशनल डिसऑर्डर के शिकार हैं। इतना तो मैं अपने अनुभव से, एक्सपीरियंस से ये बात बोल सकता हूँ, क्योंकि उनके अंदर कुछ ना कुछ इशूज़ हैं, वो ईगो से रिलेटेड भी हो सकते हैं, वो fear से, कॉन्फिडेंस से, बहुत सारे हैं। अंदर से लोग कमज़ोर हैं, लेकिन उनको बाहर से कमज़ोर नहीं दिखना है, उनको बाहर दिखावा करना है। उनको ऐसा लगता है कि दुनिया जो है वो बाहर ही है, अंदर की कोई दुनिया ही नहीं है। तो मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं इससे सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि जो लोग वाकई में खुद के ऊपर काम करते हैं, खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करते रहते हैं, वो लोग अपनी गलती को मानते हैं और उनको खुशी होती है अपनी गलती मानने में, क्योंकि उनको लगता है कि ये एक मौका है, यहाँ पर मैं अपने आप को सुधार करके खुद बेहतर बना सकता हूँ, अपने आप को बेहतर बना सकता हूँ। और जो लोग अपनी गलती नहीं मानते तो इसका मतलब साफ है कि वो बहुत गहराई से सोच विचार करने वाले व्यक्ति नहीं हैं। उन्होंने ज़िंदगी में कभी भी दिमाग से काम नहीं लिया या दिमाग से काम नहीं किया। तो फिर लोग दिमाग से काम नहीं करते तो काम कैसे करते हैं? लोग इमोशनल थिंकिंग करते हैं। इमोशनल थिंकिंग, मुझे इस बात को समझने में काफ़ी वक्त लगा, क्योंकि मुझे लगता था कि लोग दिमाग से सोचते होंगे, लेकिन जब एक एक्सपीरियंस हुआ, मतलब लाइफ के काफ़ी एक्सपीरियंसेस हो गए, लोगों को समझा, तो मुझे समझ में आया कि लोग सोचते तो है ही नहीं, बस जैसे ही कुछ करेंगे उनके दिमाग में कुछ बात आती है, बस उसी बात को सच समझ के उसके ऊपर वो एक्शन ले लेते हैं। वो कभी भी निष्पक्ष तौर पे ये जानने या समझने की कोशिश नहीं करते कि जो दूसरे ने किया, जो हमने किया, उसमें से क्या सही था और क्या गलत था। क्योंकि लोगों का जो ईगो होता है वही उनको कंट्रोल करता है। या तो आप ईगो को कंट्रोल कर लो, आपकी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी, या ईगो आपको कंट्रोल करेगी। और जो लोग इमोशनल थिंकिंग करते हैं, मतलब इमोशनल थिंकिंग वर्ड ही गलत है, आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि जो लोग सोचते ही नहीं है वो लोग ईगो के कंट्रोल में रहते हैं और वो लोग गलती एक्सेप्ट नहीं कर सकते, क्योंकि उनको लगेगा कि अगर हमने गलती एक्सेप्ट कर ली फिर तो हम छोटे हो जाएंगे, और यही चीज़ लोगों को दिक्कत देती है। तो बात कहने की ये है कि जो लोग मैच्योर होते हैं, मैच्योर एज से नहीं, समझदारी से, जो लोग सोचते हैं, विचार करते हैं, दिमाग से सोचते हैं कि हमने क्या किया, सही किया, गलत किया, तो वो लोग गलती एक्सेप्ट करने में बिल्कुल भी नहीं शर्माते, क्योंकि उनको लगता है कि एक मौका है जिसको हम सुधारने में इस्तेमाल कर सकते हैं, हम अपनी गलती को सुधार सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। लेकिन उनकी ईगो उनके सामने आ जाती है, वो कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे क्योंकि समझदार नहीं है। समझदार होते तो बिल्कुल एक्सेप्ट करते और सुधारते। और समझदार आदमी क्या, जो नासमझ होता है वो दूसरों की गलती को गलती समझता है और दूसरों को कहता है कि तुम सुधारो। तो जैसे खुद गलती करते हैं तो माफ़ी चाहिए और दूसरा गलती करता है तो इंसाफ चाहिए। ये एक कम अकल व्यक्ति की पहचान है या नासमझ व्यक्ति की पहचान है जो कम अकल है। <clears throat> क्योंकि खुद गलती करते हो तो फिर इंसाफ क्यों नहीं चाहिए, तब तो माफ़ी चाहिए। दूसरा गलती करता है तो इंसाफ चाहिए। लेकिन समझदार आदमी क्या करता है, समझदार आदमी दूसरे को माफ़ करता है और खुद को जब खुद गलती करता है तो वो माफ़ नहीं करता, वो वहाँ पे सुधार करता है। क्योंकि देखो, मैं सिंपल सी बताता हूँ, बात लंबी मैं खींचूंगा नहीं क्योंकि जितनी मर्जी खींचते रहो उसका कोई पॉइंट नहीं है। बात सारी यही है कि दुनिया में आपको ज़्यादातर आप बस यही सोच के चलो कि पागल हैं लोग। पागल, या तो कोई पागल क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि दिमाग से चलना नहीं है, जो दिल में आता है वो कर देना है, सोचना समझना कुछ है नहीं। इसी को बोलते हैं इमोशनल वे में रिएक्ट करना। इमोशनल थिंकिंग कह लो या इमोशनल रिएक्शन कह लो। इमोशनल थिंकिंग गलत शब्द है, इमोशनल रिएक्शन ही सही शब्द है। थिंकिंग तो होती नहीं है ना, बस कुछ भी आया दिमाग में और बस वैसे रिएक्ट कर देना है, सोचना समझना नहीं है। तो अब ये भी नहीं है ना कि कोई लोग पेरेंट्स बन गए हैं, बच्चे पैदा कर लिए तो अब वो समझदार हो गए। बच्चे पैदा करने में क्या समझदारी का काम होता है? बच्चे पैदा करने में कोई दिमाग का काम इस्तेमाल थोड़े होता है, वो तो बस नॉर्मल काम है। लेकिन ज़िंदगी को समझने में दिमाग का यूज़ होता है। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि कोई गलती एक्सेप्ट नहीं करेगा। जो एक समझदार आदमी है वो कभी भी दूसरों को बदलने की कोशिश नहीं करता है, क्योंकि कभी हम दूसरों को बदल ही नहीं सकते। एक समझदार आदमी क्या करता है, वो ये देखता है, स्थिति देखता है और उस स्थिति के अकॉर्डिंग खुद को एडजस्ट करने की कोशिश करता है। वो ये देखता है कि अगर मेरी गलती है तो मैं अपनी गलती को ठीक करूं, और उसको लगता है कि दूसरों की गलती है तो वो दूसरों से बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करता। वो ये कह तो सकता है कि आपकी गलती है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन वो उम्मीद बिल्कुल भी नहीं रखता, क्योंकि उसको पता है कि व्यक्ति को खुद को बदलने में बहुत टाइम लगता है, बहुत अंदर से मोटिवेशन चाहिए, बहुत स्ट्रांग होना चाहिए इंसान। जो विल पावर है इंसान की वो बड़ी स्ट्रांग होनी चाहिए। अगर विल पावर ही स्ट्रांग नहीं है तो आप नहीं बदल सकते खुद को। इसलिए अगर हम किसी को बोल दें कि यार ये तुमने गलती कर दी और आप इसको ठीक करो, तो वो शायद एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन ठीक कर लीजिए तो भूल जाओ।
क्योंकि अगर हम खुद पे ध्यान दें कि अगर हम खुद कोई गलती करते हैं और उसको चीज़ को सुधारने लग जाएं तो हमें बहुत एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। लोग मेहनत नहीं करना चाहते हैं, लोग तो मेहनत करना ही नहीं चाहते और दिमाग से तो कुछ करना ही नहीं चाहते। लोग दिमाग क्यों नहीं चलाते? क्योंकि दिमाग चलाना मुश्किल काम होता है, थका देने वाला काम होता है, इसलिए लोग दिमाग नहीं चलाते हैं। <clears throat> तो कहने का मतलब यही है कि आप किसी से कुछ एक्सपेक्ट मत करें। अगर आपके पेरेंट्स वगैरह गलती करते हैं या कोई भी गलती करता है तो आप समझें और उनको बता सकते हैं कि आपने गलत किया, लेकिन उम्मीद ना करें, खुद ही एडजस्ट करने की कोशिश करें। हम खुद एडजस्ट कर सकते हैं, हम किसी को नहीं कह सकते। सिंपल सी बात तो ये। और दूसरी बात जो आपने कही थी कि जो आपका बॉयफ्रेंड है वो आपके साथ ऐसे बातें करता है, तो मैं ये सिंपल सी बात बताऊंगा कि इन आपने कहा कि ना बाहर कोई ठिकाना है ना घर में रहा जाता है, क्या करें, अटक सी गई है ज़िंदगी। ज़िंदगी आपकी नहीं, बहुत से लोगों की अटकी हुई है। मैं कहता हूँ नब्बे परसेंट से ज़्यादा लोगों की ज़िंदगी अटकी ही हुई है। कोई शादी करके किसी की ज़िंदगी फंस गई, कोई बिना शादी करके परेशान है। बस किसी न किसी तरीके से कोई ना कोई किसी न किसी उलझन में ही है। ये ज़रूरी नहीं है लड़कियों की ज़िंदगी परेशान है, आदमी भी उलझे पड़े हैं। शादी करने के बाद आदमी भी उलझ गए हैं, अब दोनों में अंडरस्टैंडिंग नहीं मिल रही है। पहले बच्चों को संस्कार दिए जाते थे, थोड़ा डिसिप्लिन सिखाया जाता था, अब वो डिसिप्लिन की कमी है जिसकी वजह से लोग एक दूसरे की रिस्पेक्ट भी नहीं करते हैं। तो बहुत कुछ अव्यवस्थित है, मतलब अरेंजमेंट बिल्कुल डैमेज हो चुकी है, जिसके ऊपर लोग अब ध्यान भी नहीं देते हैं और कुछ समझ भी नहीं आता है। क्योंकि पहले घर परिवार में बड़े बुजुर्ग लोग हुआ करते थे जो सही लोगों को गाइड करते थे, कम से कम शिष्टाचार तो सिखाते थे, तमीज़ इज्जत से बात करना सिखाते थे। अब तो वो भी नहीं रहे। लोगों के जो मॉरल वैल्यूज़ हैं वो बिल्कुल ज़ीरो हो चुके हैं। पति पत्नी दोनों एक दूसरे के साथ होके भी एक साथ नहीं रहते, उनके बाहर relationships चलते रहते हैं। तो कहने का मतलब है बहुत ही काम ख़राब है। लेकिन मैं यही कहूँगा कि चाहे जितना मर्जी भी काम ख़राब हो जाए, आदमी हो चाहे औरत हो, उसको मुश्किलें रोक नहीं सकती अगर वो अंदर से कमज़ोर नहीं है। मैं बस यही कहूँगा कि बाहर की चुनौतियाँ आपको नहीं हराती, अंदर की कमज़ोरियाँ हराती हैं। अगर अब ये इस चीज़ को आपने देखना है कि आपको क्या करना चाहिए, लेकिन मैं बस यही कहूँगा कि हम चाहे जितनी मर्ज़ी शिकायतें कर लें, ये शिकायतें हमारी भी कमज़ोरियों को दिखाता है कि हम भी अंदर से कमज़ोर हैं। इसी वजह से हम ऐसा फील करते हैं कि हम अटक गए। और रिलेशनशिप में कई लोग इस वजह से भी रहते हैं क्योंकि उनके अंदर इमोशनल अटैचमेंट इश्यूज़ होते हैं, उनके अंदर की इमोशनल कमज़ोरियाँ होती हैं, जिसका फ़ायदा दूसरा पार्टनर उठाता है। उसको पता है कि ये कहीं नहीं जाएगी, जैसे मर्ज़ी जुल्म कर लो। मैं कितनी लड़कियों को ऐसी जानता हूँ जो कि ज़बरदस्ती रिलेशनशिप में है और उनका जो बॉयफ्रेंड है वो दूसरी लड़कियों के साथ खुलेआम फ्लर्टिंग करता है, लेकिन लड़की ये सब कुछ जानते हुए भी उसके साथ रिलेशन में है, शादी भी करना चाहती है। क्यों? क्योंकि वो अंदर से इतनी कमज़ोर है कि वो कल्पना भी नहीं कर पाती कि इसके बिना मेरा क्या होगा, क्योंकि उसकी फैमिली उसको सपोर्ट नहीं करती है और उसको कोई फ्रेंड्स नहीं है, क्योंकि उसको बात करने में दिक्कत होती है। तो उसको लगता है कि बस ये मिल गया, अब जैसे जैसे भी हो, जैसे तैसे करके इसके साथ ही ज़िंदगी मेरे को निकालनी है, मुझे इसके साथ ही रहना, मैं किसी और के साथ रह ही नहीं सकती, मुझे एडजस्ट करना पड़ेगा। तो ये जो सोच है, अब व्यक्ति की जो सोच है वही तो उसकी ज़िंदगी निर्धारित करती है। कुछ तो अपने कर्म भी होते हैं पिछले जन्म के कि हमें ये ऐसे वातावरण मिला। लेकिन अब मैं असली बात आपको जो बताऊंगा वो बस यही है कि देखो, ज़िंदगी एक दिन में नहीं बनाई जा सकती। हमें खुद को अंदर से स्ट्रांग करना है। अंदर से खुद को स्ट्रांग करने का मतलब ये है कि हमें पेशेंस, धैर्य का इस्तेमाल करते हुए खुद के दिल और दिमाग को मजबूत करना है, खुद के अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप करना है ताकि हम बाहर जाके कुछ कर सकें। देखो, अगर आप दो पैसे कमाते हो आपकी इज्जत तभी है। अगर आप, वैसे तो सभी की इज्जत होती है, एक छोटे बच्चे की भी इज्जत होती है, लेकिन ये जो दुनिया है ये ऐसे किसी की इज्जत करती नहीं है। ये सिर्फ इज्जत ही उसकी करती है जो कि दो पैसे कमाता हो, जिसकी जो किसी भी तरीके से यूज़फुल हो सोसाइटी के लिए, जो जितना ज़्यादा यूज़फुल उतनी ज़्यादा इज्जत। और ये चीज़ लोग नापते हैं पैसे से। जो जितना ज़्यादा पैसा कमाता है इसका मतलब वो ज़्यादा यूज़फुल है सोसाइटी के लिए, तो उसकी ज़्यादा इज्जत है। और कोई अगर पैसा नहीं कमाता, चाहे उसमें कितने भी, कितनी भी सारी, कितनी भी, कितनी भी क्वालिटीज़ हों, कितनी सारी क्वालिटीज़ हों, उसकी ज़ीरो वैल्यू है। वो तो लोगों से इज्जत एक्सपेक्ट भी मत करे, वो तो ये भी ना सोचे कि कोई उसको नमस्ते भी करेगा। और आप ये जो है ना, लोग बहुत दुनिया को व्यवहारिक तौर पे नहीं देखते हैं। उनको लगता है कि जो दुनिया है ना, कि पेरेंट्स हैं उन्हें अपने बच्चों के लिए केयर करनी चाहिए, बच्चों को अपने पेरेंट्स की केयर करनी चाहिए। इस किस्म की जो सामाजिक व्यवस्था बनी है, करना तो चाहिए, लेकिन क्या करते हैं? अब न्यूज़ में भी देख देख रहे होगे आप, अगर आप लोग न्यूज़ देखते हैं तो जो औरतें हैं वो अपना घर छोड़ के किसी दूसरे मर्द के पास, गैर मर्द के पास, अपना घर और बच्चे छोड़ के दूसरे गैर मर्द के पास चली जाती हैं। तो क्या औरत को ये करना चाहिए? मतलब लोग कहते हैं कि एक औरत अपने बच्चे नहीं छोड़ती है, तो औरत तो बच्चे छोड़ के बच्चे भी छोड़ दिए, पति भी छोड़ दिए। औरतें अपने प्रेमी के साथ मिलके पति को, पति के साथ अप गलत कर देती हैं, पति को नुकसान कर रही हैं। मतलब क्या हो क्या रहा है, कितना कुछ हो रहा है। <clears throat> तो बहुत कुछ नाजायज़ हो रहा है। तो वही है, एक होता है किताबी बातें और एक होती हैं व्यवहारिक बातें। किताबी बातें ही हैं ये सब के, ये सामाजिक व्यवस्था ऐसी है, पेरेंट्स की ये जिम्मेदारियां होती हैं, बच्चों की ये जिम्मेदारियां होती हैं। तो बच्चे भी कौन सी अपनी जिम्मेदारियां निभाते हैं? बच्चे भी जब शादी हो जाती है तो बच्चे भी पेरेंट्स को छोड़ देते हैं। पेरेंट्स होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि सभी ऐसे होते हैं, लेकिन मोस्टली ऐसे ही होते हैं, लोग होते जा रहे हैं। उनका जो थॉट प्रोसेस है, उनकी मॉरल वैल्यूज़ है, सभी करप्ट होते जा रहे हैं। और देखा देखी में लोग ऐसे ही होते जा रहे हैं। सबका जो सोचने का, समझने का जो तरीका है वो बिल्कुल इंडिविजुअलिस्टिक होता जा रहा है। जैसे जैसे विदेशों में क्या है, हमारे यहाँ पे फैमिली सिस्टम था, विदेशों में इंडिविजुअलिस्टिक सिस्टम है। वहाँ पे कोई किसी की केयर नहीं करता है। वहाँ पे तो पेरेंट्स भी बच्चों को बोल देते हैं तू एडल्ट हो गया, अब तू जा, अब तू अपना कमाओ और अपना अलग रहो, हमें कोई तुमसे लेना देना नहीं है। विदेशों में बच्चे अपने घर को छोड़ देते हैं अट्ठारह साल की उम्र में, चाहे एक ही शहर में रहे लेकिन अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रहते, चाहे किराए के मकान में रहे। तभी तो वो अपने साथ गर्लफ्रेंड रख लेते हैं, तभी वो नशों में घुस जाते हैं, नशे शुरू कर देते हैं। विदेशों में ज़्यादा बुरी हालत है जो जवान लोगों की।
जितना ये मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ, मैंने जितनी लोगों से ऑनलाइन बातें करी हैं, मैंने यहाँ के लोगों से ज़्यादा फॉरेनर से बात करी है ऑनलाइन, इसलिए मेरे को पता है कि कैसे वहाँ का जो psychology कैसे काम करती है। तो कुल मिला के बात यही है कि अगर आप सुख शांति से ज़िंदगी जीना चाहते हो तो अपने अंदर की कमज़ोरियों पे काम करो, नहीं तो सारी ज़िंदगी शिकायत करते करते निकल जाएगी। हम किसी को नहीं बदल सकते। जो जो आपका बॉयफ्रेंड है ये नालायक आदमी है, इस व्यक्ति से अटैचमेंट ख़त्म करो, धीरे धीरे छोड़ दो इसको, दूरी बना लो, इमोशनल डिस्टेंस क्रिएट करो और इसको छोड़ दो। ऐसे नालायक आदमी के साथ रहने से बढ़िया अकेले रहो। और खुद जो भी तुम्हारी कमज़ोरियाँ हैं, सेहत से संबंधित दिक्कत है, तुम उसको ठीक करो। इतनी सारी वीडियोज़ हैं, इतनी सारी जानकारी है, वो पढ़ाई करो तुम उसको, सेहत को ठीक करो, कुछ काम धंधा करो, नौकरी करो। जब तुम नौकरी करोगी तुम्हारी इज्जत भी होगी और तुम्हें अच्छा भी लगेगा और वो तुम्हारे कॉन्फिडेंस को भी इंप्रूव करेगा। और नहीं तो घर बैठे रहो, घर बैठे रहो और बस लोगों की सुनते रहो, बहुत बुरी हालत हो जाती है। एक ये नहीं पता कि ज़िंदगी <clears throat> ज़िंदगी का ये नहीं पता कि अगला जन्म होता है नहीं होता। हमें इस बारे में अलग-अलग लोगों की सोच है, लेकिन हमें नहीं पता कि किस इसके बारे में क्या होता है क्या नहीं होता। वैसे तो ज्योतिष में तो कहते हैं कि जन्म होते हैं और बहुत कुछ बातें हैं, लेकिन हमें इस जन्म का देखना है कि अगले जन्म का देखना है या अगले जन्मों का देखना है। इस जन्म को अगर ठीक करना है तो हमें कुछ ना कुछ अपने ऊपर ही काम करना पड़ेगा। थोड़ा सा लाइफ में योगा को जगह दो, प्राणायाम किया करो, एक्सरसाइज करो, वॉकिंग करो, जो कर सकते हो करो, जितना कर सकते हो करो, अपने ऊपर ध्यान दो। एक बात बता दूं, अगर आप स्वस्थ नहीं हैं तो लोग आपको बोझ से ज़्यादा कुछ नहीं समझेंगे और बोझ की कोई कीमत नहीं होती है। आपको अपनी कीमत बनानी पड़ेगी, आपको स्वस्थ होना पड़ेगा, आपको काम करना पड़ेगा। और मेरा आप विश्वास करो, आप थोड़े से भी शुरू करोगे, धीरे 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 आप बेहतर हो जाओगे। क्योंकि सिर्फ जैसा होता है ना कि आप थोड़ा थोड़ा करते रहो, हमें थोड़े थोड़े की अहमियत नहीं पता। मैं इस चीज़ को बहुत अच्छे से जानता हूँ। आप कुछ भी शुरुआत करो, लेकिन थोड़े थोड़े से करते रहो, करते रहो, रूटीन बनाओ, वो धीरे धीरे अपने आप ही ज़्यादा होने लग जाएगा। तुम थोड़ा सा अपनी सेहत के ऊपर ध्यान देना शुरू करोगी तो ठीक हो जाएगा। मुझे नहीं लगता कि तुमने कभी सीरियसली अपनी सेहत पर भी ध्यान दिया होगा। अगर दिया होता तो आप ठीक हो जाती, आप बीमार नहीं रह सकती थी। लेकिन दिक्कत यह है कि ज़्यादातर लोग हैं ना, वो रिलेशनशिप में घुस जाते हैं और अपना सारा टाइम एनर्जी वहाँ पे वेस्ट कर देते हैं और वो अपना करियर और ज़िंदगी सब ख़राब कर लेते हैं। लेकिन क्योंकि ये जो रिलेशनशिप है ना, ये इंटरनेट पे तो बड़े दिलचस्प लगते हैं। जब ये रिलेशनशिप रियल में शादियाँ हो जाती हैं तो मैंने उन लोगों को भी लड़ते हुए देखा है कि जो रिलेशनशिप ऑनलाइन स्टार्ट हुए थे और ऐसा लगता था कि बहुत ज़बरदस्त एक दूसरे में प्यार है, लेकिन शादी होने के बाद फिर वो दोनों एक दूसरे से सिर्फ लड़ते झगड़ते रहते हैं। इसलिए लोगों के ऊपर, रिलेशनशिप के ऊपर बिल्कुल मत ध्यान दो। ध्यान देना है तो सिर्फ और सिर्फ अपनी सेहत के ऊपर दो और कोशिश करो अपनी इंटरनल जो भी तुम्हारी कॉन्फिडेंस है उसके ऊपर काम करो। और वो कैसे काम किया जा सकता है, उसके लिए भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं, बहुत सारी जानकारियाँ हैं। और जैसे जैसे आप मुझसे पूछोगे मैं आपको बता दूंगा, लेकिन सिर्फ आप ये सोचो कि जितना हो सके, जहाँ से जितनी जानकारी हो सके, सेल्फ improvement की कोशिश करो।
ज़िंदगी में अगर आप कमज़ोर रह गए, कोई आपको सपोर्ट नहीं करेगा, कमज़ोर के पास कोई नहीं आया करता। अगर आप खुद के ऊपर काम करोगे तो धीरे धीरे आप जब स्ट्रांग होने लग जाओगे, मजबूत होने लग जाओगे, तो लोग आपके पास आने अपने आप शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ऐसे ही काम करते हैं, ऐसे ही ऐसे ही ये जो व्यवहारिकता में ऐसा ही होता है, कमज़ोर के पास कोई नहीं आता है। तो अपने ऊपर काम करो, अंदर से जब तुम मजबूत हो गए तो तुम देखोगे कि तुम्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता अब कोई क्या करता है क्या नहीं करता, फ़र्क नहीं पड़ता है।